हेलो बूर्निंग अलो क्यों पिछली क्लास में हम लोग अने मानाओ की उत्पत्ति देख ली थी कि इनसान कब कैसे आया यह हमने देखा था कि 2 दो मिलियन एयर्स अगो जब इस प्रत्वी पर आया हुआ तो उसके बारे में मैंने पिछली क्लास में आपको बहुत अच्छे से बदाया हुआ था कि आपको उस एरा में जाके रहना है जब बिल्कुल आपको मैं कहानी की तरह समझा रहा हूं तो आपको भी मेरे साथ साथ च स्क्रीन को अब करने से होगा कि मैं जो भी आपको जैसे जैसे पढ़ाऊंगा आप उसको ध्यान से सुनेंगे और अपने आपको एरा में लेकर जाएंगे ठीक है जैसे मैंने आपको बताया था उसकी पूरा का पूरा यहां पर एक माइंड में बना दिया हुआ है मतलब जो पूरी की पूरी एक क्लास है उस पूरी क्लास का निचोड दे रखाऊ सबसे पहले ये दो मिलियन इयर एगो इंसान प्रत्वी पर दिखाई दिया था ठीक पहली बात जब वो प्रत्वी पर आया था तो उसको दो सबसे बड़ी समस्यां या चुनोतियों का सामना करना को ला पहली थी भूख और दूसरी उसको लगती थी ठंड ठीक है क्योंकि उस समय क्या होता था बहुत बर्व पर अब भूख तो सभी को लगती है और जिस इसाब से यहां पर इंसान की जो प्रवत्ती थी या जो इंसान आया हुआ था तो उसको भूख अपने साथ में लेके आत बच्चे होते हैं तो उनकों भी सबको भूख लगती है इंसान बहुत बहुत जादा थी तो इसको थंडवी लगती थी इसको दूए बहुत बड़ी समस्या है अब जब समस्या होंगी तो एक सीदा सा फंडाय इंसान उसको सुल्याने की कोशिश करेगा समस्या होगी तो उसका कोई ना कोई सॉल्यूशन निकालेगा ना उसने क्या किया भूख का सॉल्यूशन जो उसको मिला वो मिला उसको पेड पौधे फल जो भी उसने देखा कि दूसरे भी जो जानवर खाते रहते था बंदरी था पेड़ पर रहता था तो उसने पेड़ अब उसके लिए नया option भी मिल गया उप्षण क्या था कि उसको जाणवर मार घाने में भी मजा आने लगा फिर क्या हुआ था उसको ओस को दे रहा है लिए तो इसको दो तरीके से याद रफना एक हमारे आपके序र्वाने पास तो अब थंडे से कौन बचाएगा पेड़ी की तो बचाने ने के टरीगे एस सब्सक्राइब को करने तो अब भाई उसको टूल्स बनाने पड़ेंगे गड़्डा पो देगा तो हाथ से थोड़ी खुद देगा खुद पाएगा क्या जानवर मारना है एक हद तक ही मार सकता है हाथ से बाकी तो उसको कहीं न कई टूल्स की आवश्चक्ता होगी बड़े-बड़े जानवरों से तो फिर यहां देखेंगे कि उसने टूल्स है अब टूल्स बनाना है कोई जरुवत होए उसको अब जरुवत की पूर्ती करना है तो सबसे पहले हम जैसे बोलते हैं कि आवश्चक्ता ही अविश्कार की जन्नी है तो इसको आवश्चक्ता ही बैता हुआ दिखाई दे रहा पढ़ा है एक हमारे पास है पेड़ी की चाल और दूसरा है जनवर की खाल अब उसको थन्ड़ से कौन बचाएगा पेड़ी की चाल और जन्वर की खाल Privinaire कि उसको बचाने के तरीकिśliिकीयों मिल गये उसको जब उसने जन्वर को मारा मास खाने को मिल गया और उसकी ज ग पड़ी तो अब भाई उसको टूल्स बनाने पड़ेंगे गड़्या पोदेगा तो हाथ से थोड़ी खुद देगा जानवर मारना है एक हद तक ही मार सकता है हाथ से बाकि तो उसको कहीं न करें टूल्स की आवश्चक्ता होगी बड़े-बड़े जानवरों से लगने के सब कामों की तो इसको कुछ ना कुछ अविश्कार करना था अविश्कार इसने टूल्स का किया है तो कि जैसे जैसे समय बीत रहा था आदमी की बुद्धिमत भी आंगे बढ़ रही थी बड़ी हो रही थी उसके अंदर ग्यान आ रहा था उसने देखा कि उसके आसपास उस बहुल मात्रा पे पत्थर दिखाई थी पत्थर के साथ सबसे अच्छी चीज यह थी कि यह सबसे जादा उपयोगी था उपयोगी उसके क्यों था क्योंकि हर जगे वह आसानी से प्राप्त हो जाता था वह किसी भी जगे जाता था वहा पे उसको पत्थर तो मिलता ही मिलता है पैवल शेप में पथ्थर है हैंड ग्रिब शेप में पथर हैंडेक्स के रूप में पथर का उप्योग की तो इसने वहाँ पथर बहुत सारी वियराइटी मिल गई तो सबसे उप्योगी चीछ जो उसके पास रही वो रही पत्थर और क्या देखा उसने कि जानवर-अनवर मर गए हैं तो उनकी हड्डिया हैं हड्डियों को भी उसने टूल्स के रूप में काम किया पत्थर को उसने बढ़िया से हड्डी में फसा दिया तो उसका हदौला बन फहला ज्याओं है लिए लिए मीट के साथ चाहिक जाएं हैं मीहें मीट के संफ़ाती के मिल रहे थी खाल मिले थी जब में मारेतका मीमारे हटा मीट को खालेगा हैं और उसकी खाल मिले तो फेर उसको भी बचाहिए की पेड़ के शाल नीडिवे headed हैं Site Grundetin के प्तार के बशे स चानवर की खाल और पेड़ pouco उसने अपने पहनने के लिए यूँलिटी के लिए उसन हमाद मिया है यूद्छ सब्सक्राइब्स परी से सब्सक्राइब से हुगा हुगिया कि यह हमने देखा था सबसे पहले पढके के से नुम की थीडी तरह के पास cetदडीने दिमाग आ क्यारा चाता गया तो सबसे पहले वह फूडगैरर्य सब देा हंतिंग करी पहन लिया अब है धृँ आपने अप को बना लिया तो सबसे पास लिए हैंण लियाalone को तो देखो यहां पने पने तूल बना लिया और तूल बना के उसने यहां पे जानवरों को मारा तो उसकी खाल भी चाल के साथ भूख भी मिट भी ठंडे से भी को भी बच लिया फिर उसने दीरे अगरी कलचर स्टाट करना इस चाट किया एक जगे रहना पड़ा रहने के तो इसलिए वो एक जगे रुग्या वहीं उसने बढ़िया गायवाय पाल ली कुत्ते पाल लिए दूद मिलने लगा बढ़िया दूद पी रहे हैं और जो अन्य मिल रहा है उससे बढ़िया पेट भर के आराम की जिंदिकी हो गई जब उनका सेटलेवेंट हो गया कि भई अब हमें आराम से जीना है यहां खाना हो रहा है खाना है तो फिर उसका दिमाग चलने लगा आठें कि यार में चित्रगारी कर दू ना तो जब चित्रगारी कर दू तो उसके सामने जो चीज होती थी जैसे एनिमल्स को देखता था हंटिंग दे आज हमारे पास ना दिबाग नहीं कि हम उनकी लिखी हुई हुई चीजों, क्या पाते हैं कि यह रहे जानबर रहे होंगे, जानवर रहे तो इससे हमारे लिए आर्टन कल्चर पर उसने फोकस किया तो फिर हमको मालूम बढ़ा कि एक्चुल में वहां के जीवन क्या रहता था कैसे रहता था ठीक है और जब उसने एक सेडेंटरी लिविंग यहां पर स्टार्ट कर दी तो दीरे दीरे उसने सिविलाइशन का रूप ले लिए सिविलाइशन मतलब होता है सब्विता कैसी होती है यह सब्विता का जो अर्थ होता है वह क्या होता है जब बहुत सारे लोग बहुत सारे लोग मिलके और कोई एक चीज को मानने लगते हैं किसी एक चीज को मानने लगते हैं तब वो जाके हमारी कहलाती है सब्व जैसे कि आप अगर किसी भी एक community को उठा ले जैन को उठा ले ब्रामन को उठा ले तो इन लोगों ने कहा किया कि कोई एक इन्हों ने concept पकड़ा और उस concept को यह मानने लगे तो यह हमारी कहलाती है सब्विता जब पूरे के पूरे बहुत सारा जन्मानस किसी एक चीज को ही मानने लगता है तो हम उसको कहते हैं सब्विता ठीक है तो अब हम नेक्स लेक्चर में हम पढ़ेंगे सब्विता के बारे में सिविलाइजेशन के बारे में ठीक है कि हमारी सि तो इस दिसकस करेंगे ठीक है यहां तक का कॉंसेप्ट आपको समझ में आ गया होगा ठीक है एज फिर से एक बार फिर से अपर रिपीट कर लेते हैं सबसे पहली एज थी पहली ओलिथिक एज डूसरी थी मेज़िक एज तीसरी थी नियो लिविंगेज सबसे पहली यह जो थी थी हमारे पास वो थी पहली ओलिदेग एज ठीक है फिर सेकेंड थी मीजुलिदिक एज थर्ड थी हमारी नियोलिदिक एज और फूर्द थी चारकोलिदिक एज ठीक है अच्छा एक बाद और इनका जो समय काल है यह समय अंतराल है जिसको हम कहेंगे पीरियर ऑफ टाइप यह हमेशा ओवरलेब करता है समझ में आरी बात जैसे मान लोग कि यहां पर हम कहेंगे कि जो इंडस वैली सिविलाइजेशन है उसका कल्चर 2520 से स्टार्ट हुआ था पर कुछ बुक्स में कहते हैं कि 2820 से उसका कल्चर इस्टार्ट हुआ था तो अब यह 2500 और 1300 सालों का यह गैप कैसे आया तो यह इस तरीके से आता है कि जब कोई भी सिविलाइजेशन है वो चल रही है अब वक्त बद एक मैं पहले इस कॉंसेप को बताने के पहले एक हो जाओ ठीक है कोशिश कर रहें ना पदले होने के तो क्या आप एक पीरियेट पर ऐसा बोल सकते हो कि आज अब हम टाइम लाइब देख लेते हैं कि किस किस टाइम लाइन में किसके समय इंतराल में क्या क्या हुआ है क्योंकि अभी तक हमने समय देख लिया कि ओबर लेप ह स्टाट होता है पांच लाख बीसी से अचल्जाद शल्य कोघ्डिंस एकम पूर बीचिमी और एडी में अंतर नेको डीकों सलिदो और क्राइसट और वाल्योंव से न आफ्टर कॉमन एरा चलने लगा है ठीक है विफोर कॉमन एरा और आफ्टर कॉमन एरा ठीक है उसकी एक लबी कहानी है अपने उसको बाद में डिसकस करेंगे अब यह आप यह समझ लें कि विफोर क्राइस्ट और इसका मतलब यह है कि जो जीजस हुए थे उसके पहले की कहानी और उसके बाद की कहानी ठीक है तो पांच लाग बीसी मतलब बिफोर क्राइस्ट हमारी पहलो ले देख स्टार्ट हो गई थी जो कि हमारी 10,000 बीसी तक चली इसकी जो इंपोर्टेंट साइट्स है वो जो हमारे यह भाईजाब जो उस समय हुए थे ना हमने बताया था थोड़ी देर पहले ही कि वो जब बिल्कुल हर चीज से तरफ्त हो गयते तो आर्ट एंड कल्चर में उनका फोकस बड़ा था तो उन्होंने क्या हुआ है कि आप बीम बेट का साइट्स में उन्होंने चित पारिश और सब को जेला हुआ है दूल मिटी आदी बारिश ठंड गर्वी वरसा सब को जेलने के बाद भी वह कलर्स अभी मिटे नहीं है थोड़े बहुत फेड पड़े थोड़ा बहुत अंतर आया है बागी पूरा एस इस है तो कभी जब मौका पड़े तो चाहिए देख देख हैं साइट कहां पर पाई गई है ये साइट कहां पर मिलती है तो आपको बताना है हिब ने अरामस सचित्र गां उसने कुछ चित्र बनाए उसने चितर बनाया राए कायर से बनाया हाथ से और नोरा मतलब पत्थर से हाथ और नोरा हत नोरा ठीक है या हतवला उससे उसने पूरी की पूरी चित्रकारी मज़ी यह उसकी दोगी हमने फळसे पढ़ने के लिए आसान बनानी लोर पहलो पहलो से पचास हजारं बी सी तक का पीरियड प्लॉल्पलूटिक चाहस हजारं से दस हजार दीशी का पीरियड हर एक बहुत सारी किताबों में सब अलग-अलग दिया हुआ हम जो कंटेंट लेके आया है वो NCRT से कंटेंट लेके आया है क्योंकि NCRT एक अथेंटिक बुक है और और इंडिया में उसको पूरा जम्मु कस्मीजी से लेके कन्या कुमारी तक इवन अंडमा निकोबार तक में भी सेम पढ़ा जाता है इसलिए हम जो कंटेंट लेके आ है वो NCRT का कंटेंट एंडिक की बुक से सब्सक्राइब करते थे पत्थरों से टूल्स का इस्तमाल करते थे पत्थरों से अपने खाने का इंतजाम करते थे पेड़विण काटके लाते थे काम पूरा पत्थरों से ही हो रहा था फिर आती वीजव नते केज तस अधार से लेके आठ अधार तक इसमें क्या हुआ है पत्थरों को स्पोर नियुक्ता थे व्यक्ति था आग मिल गई बैठके पत्थर को एसा-इसा तोड़ गास पूस रखन दी आग बगड़ा तो उसको वाग में लगई जो की बहुत बड़ी खोच थी है ना और यह जो नीदर भाईसाब थी नीदर लेंड के कहीं उनकी समाज चलती थी वहां से बिलॉंग करते थे इसकी जो भारत में इंपोर्टेंट साइड है वह तिल वारा एंड बाब ओट जो की राजिस्थान में है लेंगनाज गुजरात में हैं और आदमगर एमपी में हैं ठीक है इस सवे जो बहुत इंपोर्टेंट काम हुआ वह काम हुआ कि इनों ने यहां पर लेदर का वर्क करन झानवरों को मारकर तो ईसको पहना तो लेदर वर्क करना अन्य लेके आया है, जहां भी उसको कुछ खाने को मिला उसने रख लिया इस्टोर वाली प्रवत्ती रहे गुफा में ही रहे पर थोड़ा सा अपना रातवात का उसने विवस्था करके चल रहे है। बास्केड बना के कि समाना मन लेके आ रहा है। ね शां करने जो कुट्तो को पालना शांट किया डूद्ध देते ल我们 कि ऊसको संग्य में आने लगता कि सारे भढ़ को हमें मारणा नहीं है कुछ पषुय ऐसे भी तो यहांपे हमने देखा कि उसने स्टार्ट की फिंग start करके की मश्रियों को मार नहीं स्ट कर दिया बड़ी भड़ी लखनियों से लेकर उसको नुकिला किया और Π pedra कर ऑब मिली गई थी बड़िया पका और मस्ट काते थे ढहते थे भड़ी समय के निए एच 1,000 BC से लेकिर 3500 20 तक ओओ यहां पर हमको सबसे छीची मिली पर्मनेंट सेटलमेंट वह एक जगे आकर रुक के बसने लगा कैसे उसने एगरी कल्चर स्टार्ट करी रेगा अन इखटा होगा तो अन को रखने के लिए कुछ चाहिए तो उसने यहां पर पौटरी मत्ला मट बड़े-बड़े बहंडे टाइप बनाए तो इसने आप तो पहले कर लिया तर फिर उसको बढ़िया उसने। आपस चली और रखा उसाथ में और उसने इस ने काफंस होते oyun atrás‍। आपसे बांश कर दो के में लग से तमाल किरेंगDU extremely, I-C, which I have to wear while op कि पीरियज से डेर्टिट हैं तो विर्जू कि कि पॉर्जूम के सरे होसे क्यूस है यह पंकिब हीने सब्सक्राइब में जो बुर्जूम साइट है उसकी महत्वता इसलिए है कि बुर्जूम में जो खुदाई-वदाई करी गई तो वहां पर आदमी के साथ कुट्टे की हड्डिया भी परापती इसका मतला यह था कि कुट्टों को अपने मालक के साथ ही उस कल्चर में दफनाया जाता था और है आख यह चो नियोलिदिक अीज है नियोलिदिक एज कि भारत में जित्नी भी साइंट्स मिली हुए है वह मैक्सिमम साइट्स है कश्मीर में मिली हुए है कस्मीर और पाकिस्तान वाले जो एकलिग्शापनि कल्चर यह बहुत ज्युद्धिक चिश्याइज हों गति तो होती है फिर आता है हमारा चार्कोलितिक एज मतलब ब्रॉज जेज उसे पटतर के टूल्स बगेर बनाए यहां पर के टूल का इस्तमाल करने लगे इसका जो पीरियाड यहीं 5000 BC – 200 BC तक का पीरियद है हमारी सिविलिजिएशन स्टर्ट हो जाती है यहां पर लो कॉलिटी के बुरोंज भी मिला यहां पर हमने देखा कि परवानेंट सेटलमेंट मिल गया था लोग हंट ना रहने लगे थे घर बना के रहने लगे थे इंपोरेंट साइट है मालवा वहां सेरमिक के बरतन भी प्राप्त हुए दायमाबाद महाराष्ट में दायमाबाद important side है हमारी कहना चाहिए सदन मुस्ट-point है हमारी civilization का दायमाबाद यह चार के साथ मेटल का प्रियोग से लोगों को मारने के लिए लोग नहीं मतलब, जानवरों को मारने के लिए हम जो टूल बना रहे थे, खेती करने के लिए जो टूल इस्तमाल कर रहे थे, उन में इंप्रूमेंट आया, खेती के लिए हम अंदत किसम के टूल इस्तमाल करने लगे, पैदाबार बढ़ गई, अब जब यह हुआ, तामा मिल या एक दूसरे कभी लोग पर या जो एक दूसरे शोसाइटी पर इन लोगों ने कभजा भी किया वह अपन दीरे-दीरे देखेंगे कि कैसे इन लोगों ने काम किया अब हम देखते हैं कि हम इस एज पर यूमन का माय्ट डेवलोप हो गया कि वो एक civilization बना के रहने लगा घर बना लिया civilization बना लिया settlement हो गया agriculture हो गया ठीक है साथ-साथ में यहां पर हमने देखा कि वो इते भी बनाने लगा हुआ है पकी हुई इटो का इस्तमाल को घर बनाने में करने लगा है तो नेक्स लाज में हम देखें गें करेंगे इंडस्वैली सिविलाइजेशन जो की भारत की सिविलाइजेशन हैं इंडस्वैली इसको हम कहते हैं हरपा कल्चा ओके, have a nice day, ऐसे ही मुस्कुराते रहिए, अपना जोस बनागे रखें, मोटिवेटेड रहिए, अगर कोई दिक्कत होती है, डाउट होती है, तो बिल्कुल कमेंट करके हमसे पूछिए जरूर, और अपना जो six sense है, जो आपकी स्क्रीन है जहां पर आप सबने देखते हैं, उ इसको एक बार, फिर रिवाइस करिए, आख बंद करके उस एज में जियो, जिस एज के बारे में हम बढ़ा रहे हैं, उसके समय काल के साथ साथ ऐस तरीके से जैसे ही आख बंद करोगे, आपके सामने ऐसा परदा खुल जाना चाहिए, जैसा आप अपर टौकीज में मूवी देखते हैं, सबसे पहले टाइम पिरियद, इस टाइम पिरियद से पहलो लेतिक एज, पुरा पाशानी योग, अब उसमें लोग दिख रहे हैं, लोग दिख रहे हैं, बर्फ दिख रहे हैं, नदी दिख रहे हैं, पत्थर दिख रहे हैं, पेड दिख रहे हैं, इस तरीके से इमेजिनेशन करिए इस तरीके से जब इमेजिनेशन करोगे ना तो आपको ऐसे लेगा बिल्कुल कहानी एक पिक्चर की तरह पूरिया का पूरा समय निकल रहा है okay stay motivated साथ में बने रहिए have a nice day the shining of the session Anurajan okay all the best